हो गया ना। हेलो बच्चों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का Rojgar with Ankit channel पर। तो कैसे हो आप सभी लोग बच्चे? आज हमारा जो चैप्टर चलने वाला है डिस्काउंट, that is जिसको हिंदी में बोलते हैं बट्टा, ठीक है, छूट जिसको बोला जाता है। बहुत सारे नाम है इसके, तो नामांकन पे नहीं जाएंगे। इसके कॉन्सेप्ट ऑलमोस्ट वही है जो हमने प्रॉफिट लॉस में पढ़े हैं। जिस टाइम मैंने आपको प्रॉफिट लॉस स्टार्ट कराया था, मैंने एक बात कही थी आपसो आपको कि अगर मैं बात करूं प्रॉफिट की लॉस की तो किस पर मिलेगा? कॉस्ट प्राइस यानी कि क्रय मूल्य पर। लेकिन अगर मैं बात करता हूं डिस्काउंट की, तो डिस्काउंट किस पर मिलता है भाई? आप मार्केट जाते हो, सुपरमार्केट जाते हो, आपने कोई कमीज पसंद की, वहां पर कमीज के ऊपर एक छोटा सा टैग लगा हुआ था, उस पर लिखा हुआ था सात सौ निन्यानवे, सेवन नाइन्टी नाइन, और आप उसे लेकर गए काउंटर पे। तो काउंटर पे जाने के बाद पता चला यार वो तो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट पर है। तो वो ट्वेंटी परसेंट का जो डिस्काउंट है वो किस पर मिलेगा? सेवन नाइन्टी नाइन, सात सौ निन्यानवे जो आपने टैग प्राइस देखा उसी पर मिलेगा ना। अब ऐसा तो नहीं है कि सेवन नाइन्टी नाइन में वो दुकानदार उसे खरीद कर लाया होगा। दुकानदार तो सेवन नाइन्टी नाइन में थोड़ी खरीद कर लाया होगा। दुकानदार तो हो सकता है थोक में उठाता है, सौ डेढ़ सौ तीन सौ की उठा ली होगी और टैग प्राइस लगा दिया सेवन नाइन्टी नाइन में। तो आपको जो डिस्काउंट मिला वो उस मूल्य पर मिला जो उस पर छपा हुआ मूल्य था, ठीक है। तो जब भी बात कर देंगे डिस्काउंट की, तो डिस्काउंट के लिए हमेशा हमें अंकित मूल्य यानी कि मार्केट प्राइस पता होना चाहिए, एमआरपी होता क्या है, ठीक है, तभी हमें डिस्काउंट पता चलेगा। चलो ठीक है, ये तो हो गया इंट्रोडक्शन डिस्काउंट का। पढ़ते हैं डिस्काउंट के बारे में, बहुत बारीकी से पढ़ेंगे, डिस्काउंट के बारे में पढ़ते हैं, जिसको हिंदी में बहुत सारे नाम दिए गए हैं, जैसे आपके भी घर के नाम होंगे कालू, भूरू, सोनू, मोनू, और आपके <clears throat> Instagram पे नाम होगा सुपर कूल बॉय और रॉकी हैंडसम। घर का नाम कालू और उस पे नाम है रॉकी हैंडसम। तो इसी तरीके से इसके बहुत सारे नाम हैं कि बट्टा, इसको छूट भी बोला जाता है, ठीक है, इंग्लिश में इसको रिबेट भी बोल देते हैं। और ये डिस्काउंट, अब ये मिलता किस पर है? किस पर मिलता है? अंकित मूल्य पर मिलता है। किस पर मिलता है? अंकित मूल्य पर मिलता है, अंकित मूल्य पर मिलता है। ये बात आप हमेशा याद रखेंगे कि जब भी मैं डिस्काउंट की बात करूंगा तो ये अंकित मूल्य पर मिलेगा। जैसे मैं आपसे कहूं कि भाई बहुत बेसिक से स्टार्ट करेंगे हम इसको, ठीक है। जैसे मैं आपसे कहूं किसी वस्तु का जो मार्केट प्राइस है, जो एमआरपी है ना, एमपी इसको बोलेंगे, एमआरपी या एमपी आप भी बोल सकते हो, एमआरपी आप सभी जानते हैं इस वर्ड को, तो एमआरपी मार्केट रिटेल प्राइस को, है ना। तो मैंने कहा एमआरपी ना दो सौ रुपए है, दो सौ रुपए है, ओके, और ये टेन परसेंट डिस्काउंट पर मिलती है, टेन परसेंट डिस्काउंट पर मिलती है, तो आप क्या कहेंगे, कितने रुपए में वो मिली या फिर कितने रुपए में बेची गई? बच्चे एमआरपी अगर दो सौ रुपए है, टेन परसेंट डिस्काउंट पे बेची गई, तो उसका सेलिंग प्राइस कितना होगा? उसका सेल दुकानदार के लिए उसका सेलिंग प्राइस कितना होगा? आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे कि सर अगर दो सौ रुपए उसका एमआरपी है और वो टेन परसेंट डिस्काउंट पर अगर बेची जाती है ना, तो कोई भी चीज अगर टेन परसेंट डिस्काउंट पर बेची जाती है तो वो नाइंटी परसेंट में बेची जाएगी। कितने में सर? वो नाइंटी परसेंट में बेची जाएगी और आपका जो आंसर होगा वो होगा एक सौ अस्सी रुपए। कितना होगा? एक सौ अस्सी रुपए होगा सर। चलो ये बात तो ठीक हुई सर, आ गई समझ में। थोड़ा सा चलो और आगे मैं इसको एडवांस बनाता हूं आपके लिए, थोड़ा सा एडवांस बनाता हूं, एक बिल्कुल चीजें सिस्टमेटिक चलेंगी एक लाइन में। मुझे बताओ बच्चे, एमआरपी किसी वस्तु का, किसी वस्तु का एमआरपी जो है ना वो दो सौ रुपए से ही मानते हैं। किसी वस्तु का एमआरपी दो सौ रुपए है और उस पे दस परसेंट और दस परसेंट के दो डिस्काउंट दिए गए हैं। पहला डिस्काउंट भी दस परसेंट का, दूसरा डिस्काउंट भी दस परसेंट का। तो अब सेलिंग प्राइस कितना होगा? पहले मैंने एक डिस्काउंट दिया दो सौ पर दस परसेंट का, तो एक सौ अस्सी में उसे बेचा गया। अब दूसरा डिस्काउंट, रजनीश पानी दे देना, दूसरा डिस्काउंट भी मैंने ऐड कर दिया, तो अब आपका आंसर कितना होगा? तो अब आप कहेंगे कि सर अब उसी तरीके से एक बार करके देखते हैं कि सर दो सौ रुपए थे, पहला डिस्काउंट मिला कितने का? दस परसेंट का, तो सर दो सौ का दस परसेंट होता है बीस, यानी कि एक सौ अस्सी में मिली होगी। अब जो दूसरा डिस्काउंट होगा ना बच्चे, ये चीज समझने वाली है कि बच्चे गलती क्या करते हैं। गलती मैं आपको बता देता हूं, जो लोग जिन्होंने पढ़ा नहीं होता वो गलती क्या करते हैं, वो कहते हैं दस और दस, एक डिस्काउंट दस परसेंट का, दूसरा डिस्काउंट भी दस परसेंट का, तो दोनों कितने हो गए, बीस परसेंट का डिस्काउंट हो गया। तो बच्चे आप कहेंगे सर बीस परसेंट का डिस्काउंट है टोटल, बीस परसेंट का दस और दस, तो अस्सी परसेंट में बेचा जाएगा, तो अस्सी बटे सौ गुणा दो सौ, तो आप कहेंगे सर एक सौ साठ में बेचा जाएगा। आपने क्या किया, गलती करके आपने दस और दस को जोड़कर बीस परसेंट का डिस्काउंट मान लिया, लेकिन ऐसा नहीं है। पहला डिस्काउंट दस परसेंट का मिला दो सौ पर, तो मिला भाई एक सौ अस्सी रुपए। अब बच्चे जो दूसरा डिस्काउंट मिलता है ना, ये दूसरा जो दस परसेंट है, ये घटे हुए मूल्य पर मिलेगा, ये घटे हुए मूल्य पर मिलेगा, ना कि पूरे पर, घटे हुए मूल्य पर। यानी कि ये दस परसेंट अब एक सौ अस्सी का होगा, तो ये अट्ठारह रुपए का डिस्काउंट मिलेगा केवल आपको, केवल अट्ठारह रुपए का डिस्काउंट मिलेगा आपको। तो यहां पर एक सौ अस्सी में अगर अट्ठारह का डिस्काउंट देते हो तो कितने में, एक सौ बासठ रुपए में। देखो कहां आपने गलती कर दी, एक सौ साठ करके बीस और एक सौ बासठ में आपको वो वस्तु मिलेगी, एक सौ बासठ में वस्तु मिलेगी। तो ये आपको गलती नहीं करनी है। जब भी डिस्काउंट आपको सक्सेसिव दिए होंगे तो आपको जो घटा हुआ मूल्य है उसी के ऊपर डिस्काउंट कैलकुलेट करना होता है।
चलो ठीक है, ये वाला बेसिक कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आया। थोड़ा सा मैं आगे लेके चलता हूं, नेक्स्ट पेज पे ही इसको यहीं पे खिसकाते हैं थोड़ा सा, इसको थोड़ा सा मैंने इधर किया तो ये चीजें आपको बहुत अच्छे से समझ में आई। अब जब भी हमें सक्सेसिव डिस्काउंट दिए हो तो उनका कंबाइंड डिस्काउंट कैसे निकालते हैं, उनका कंबाइंड डिस्काउंट किस तरीके से निकाला जाता है। जैसे मैंने कहा एक डिस्काउंट है दस परसेंट का, दूसरा डिस्काउंट है दस परसेंट का। होता है ना, हम मार्केट जाते हैं, मार्केट में लिखा होता है बीस प्लस दस परसेंट। भाई आप ऑनलाइन शॉपिंग भी करते होगे, लिखा होता होगा बीस परसेंट प्लस दस परसेंट का डिस्काउंट, बीस परसेंट प्लस दस परसेंट का डिस्काउंट। आप कभी दुकानदार से बोलना ये बात, जहां भी आप प्लस वाला डिस्काउंट देखें, आप बोलना कि भाई ये काम कर, ये बीस प्लस दस क्यों कर रखा है, इसको तीस परसेंट कर दो सीधा, तीस परसेंट डिस्काउंट दो मुझे। तो दुकानदार कहेगा ना भाई बीस और दस तीस का डिस्काउंट नहीं, पहले बीस परसेंट का फिर दस परसेंट का। वो रीजन आप अभी समझेंगे कि दुकानदार आपको बीस प्लस दस का डिस्काउंट क्यों नहीं देता है, वो रीजन अभी आप समझेंगे, ठीक है। अभी मैं आपको बताऊंगा वो रीजन। अब जैसे दस परसेंट और दस परसेंट का डिस्काउंट है बच्चे, बहुत सारे तरीके हैं इफेक्टिव डिस्काउंट निकालने के। एक वर्ड होता है इफेक्टिव डिस्काउंट, तो इफेक्टिव डिस्काउंट निकालने के बहुत सारे तरीके हैं, मैं आपको बताऊंगा बहुत सारे तरीकों में एक दो तरीके क्या होते हैं। पहले रेशियो मेथड से कर लेते हैं, रेशियो मेथड से कर लेते हैं। तो रेशियो मेथड क्या कहता है, दस परसेंट का जो फ्रैक्शन है वो एक बटे दस होता है, यानी कि कोई वस्तु दस रुपए अंकित की गई थी, वो एक रुपए के डिस्काउंट पर बेच दी, तो कितने में बेची है सर, वो नौ रुपए में बेची गई है। दूसरा भी दस परसेंट का डिस्काउंट है तो दूसरी बार भी आप दस से नौ कर दो, तो गुणा करेंगे इधर दस धाम सौ, इधर गुणा करेंगे नौ नाम इक्यासी। जो इधर आता है बच्चे ये सेलिंग प्राइस आता है, ये उसका विक्रय मूल्य आता है। जो इधर आता है ये एमआरपी यानी कि मार्केट प्राइस आता आपका आता है। कोई वस्तु अंकित मूल्य अगर सौ रुपए था तो वो इक्यासी में बेच दी गई दो डिस्काउंट के बाद, तो यहां पर कितने का डिस्काउंट मिला है, आप कहेंगे सर उन्नीस का डिस्काउंट मिला है, और कितने पर, सौ पर, तो उन्नीस बटे सौ और गुणा सौ, आप कहेंगे सर उन्नीस परसेंट का डिस्काउंट है, उन्नीस परसेंट का डिस्काउंट है। अब एक डिफरेंस आप देखो यहां पर, यहां पर एक डिफरेंस आप गौर करना कि जब मैंने इसको डायरेक्ट अगर मैं जोड़ूं, भाई मैं कहूं दस परसेंट और दस परसेंट के दो डिस्काउंट हैं बच्चे, अगर मैं डायरेक्ट जोड़ दूं तो बीस परसेंट बनता है। आप दुकान पे जाते हो कि भाई प्लस का साइन क्यों लगाया है, दस परसेंट प्लस दस परसेंट डिस्काउंट, आप डायरेक्ट दो मुझे बीस परसेंट का डिस्काउंट, तो दुकानदार उस बात पर सहमति नहीं देगा। क्यों? क्योंकि आपने कहा दस परसेंट और दस परसेंट बीस परसेंट का डिस्काउंट दो, लेकिन उसने तो सक्सेसिव लगाया और सक्सेसिव लगाकर डिस्काउंट दिया उन्नीस परसेंट। तो मुझे एक बात बताओ, अगर आप दुकानदार हो तो ज्यादा डिस्काउंट में आपका फायदा है या कम डिस्काउंट देने में आपका फायदा है? अगर आप दुकानदार हो, अगर आप दुकानदार हो, आप सेलर हो, तो जितना कम डिस्काउंट दो आपका तो उतना ही फायदा होगा। तो आप मुझे बताओ, डायरेक्ट जोड़ने में 20 आया और सक्सेसिव लगाने में आया 19%, तो फायदा दुकानदार का किसमें हुआ? दुकानदार का फायदा क्या डायरेक्ट जोड़ने में होगा या सक्सेसिव जोड़ने में होगा? याद रखना, जब भी हम सक्सेसिव निकालते हैं ना तो वो डायरेक्ट से कम आता है। याद रखना, जब भी हम सक्सेसिव डिस्काउंट निकालते हैं तो वो डायरेक्ट वाले से जोड़ने से कम आता है, इतना आप याद रखना। चलो, ये 19% तो रेशियो मेथड से आया। अब जब दो डिस्काउंट आपके पास हो, दो डिस्काउंट आपके पास हो, तो दो डिस्काउंट को आप फॉर्मूले से भी कर सकते हो। बच्चे, एक फॉर्मूला होता है, बड़ा फेमस सा फॉर्मूला है। कौन सा फॉर्मूला है? फॉर्मूला है ए प्लस बी माइनस, यहां पे एक प्लस होता है एक माइनस, माइनस ए गुणा बी बटे सौ। ये फॉर्मूले से भी आप कर सकते हो। ये इफेक्टिव डिस्काउंट निकालने का फॉर्मूला है, इफेक्टिव डिस्काउंट निकालने का, इफेक्टिव डिस्काउंट निकालने का फॉर्मूला क्या है? A plus B minus A गुणा बी बटे सौ। तो आप अगर इसको लगाओगे तो भी आपका दो डिस्काउंट का डायरेक्ट आ जाएगा। कैसे? 10 और 10 20, भाई 10 प्लस 10 माइनस 10 गुणा 10 बटे सौ, तो आपका आंसर आएगा 20 माइनस 1 यानी कि 19%। ऐसे भी आप कर सकते हो, ठीक है, फॉर्मूला। लेकिन मैंने आपको हमेशा जब बताया है, जब भी पढ़ाया कि फॉर्मूला कुछ लिमिटेड चीजों के लिए होता है, कुछ लिमिटेड चीजों के लिए होता है, लेकिन कॉन्सेप्ट जो होता है वो सदाबहार होता है। आप उसको कहीं भी लगाओ, आप उसको कहीं भी लगाओ। जैसे एक एग्जांपल मैं आपको और देता हूं, बच्चे खुद बताना, आप दुकानदार हो, ये सोच के बैठो आप दुकानदार हो, आप वस्तु को बेच रहे हो, आप वस्तु को बेच रहे हो, दो डिस्काउंट है, एक 20% का और एक ती-, एक 10% का, एक 20% का और एक 10% का डिस्काउंट, ये सक्सेसिव डिस्काउंट दिए किसी वस्तु पर, तो इफेक्टिव डिस्काउंट कितना बनेगा? इफेक्टिव डिस्काउंट कितना बनेगा जल्दी से मुझे बताओ। आप फॉर्मूले से करो, आप रेशियो मेथड से करो, सब कुछ आपके ऊपर डिपेंड है, ठीक है। चलिए, तो इफेक्टिव डिस्काउंट होगा भाई A plus B minus A गुणा बी बटे सौ। तो आप कहेंगे सर 20 और 10 30 माइनस 20 गुणा 10 बटे सौ, यानी कि आएगा 28% का इफेक्टिव डिस्काउंट है। कितना? 28% का इफेक्टिव डिस्काउंट बना। आप इसे रेशियो मेथड से भी कर सकते हो। 20% का होता है 1/5 और ये 1/10, यानी कि एक तो 5 से 4 कर दो और एक 10 से 9 कर दो, तो कितना आ जाएगा 50, 50 से 36। यानी कि कोई वस्तु का अंकित मूल्य अगर 50 है, मार्केट प्राइस अगर 50 है, तो उसे बेचा कितने में गया है? उसे बेचा गया है 36 में। कितने का डिस्काउंट मिला सर? 14 का डिस्काउंट मिला। और किस पर? 50 पर। तो 14 बटे 50 गुणा 100, यानी कि आपका जो इफेक्टिव डिस्काउंट आएगा वो 28% का आ जाएगा। कितना? 28% का। अब आप खुद बताओ, अगर आप दुकानदार हो, बच्चे मैं यहां पर लिख देता हूं, अगर आप दुकानदार हो और अगर आप खरीदार हो, अगर आप दुकानदार हो, अगर आप खरीदार हो, तो आपका फायदा किसमें है? आपका फायदा क्या डायरेक्ट में है? 20 और 10 30 का डिस्काउंट दूं मैं आपको, आपको मैं डायरेक्ट का 30 का डिस्काउंट दूं किसी को। अगर आप दुकानदार हो, अगर मैं अपने ग्राहक को 20 और 10 30 डायरेक्ट डिस्काउंट देता हूं और उस 30 को 20 और 10 में तोड़कर सक्सेसिव बना के दे देता हूं, 30% डिस्काउंट को लिख दूं 20 प्लस 10। अब जिसने डिस्काउंट चैप्टर नहीं पढ़ा उसको तो लगेगा 30 ही तो है, 20 और 10 30। लेकिन अगर मैं डायरेक्ट 30 दूं और एक मैं सक्सेसिव बनाकर दूं, और अगर आप दुकानदार हो तो आपका जो फायदा है ना वो सक्सेसिव में है, वो सक्सेसिव में है, सक्सेसिव में आपका फायदा है। याद रखना इस बात को, अगर आप दुकानदार हो, अगर आप दुकानदार हो, है ना। अगर आप खरीदार हो, अगर आप वस्तु खरीदने जा रहे हो तो आपका फायदा किसमें है भाई? अगर हम कोई वस्तु खरीदने जाते हैं तो हमें तो ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट मिल जाए, हमें तो ज्यादा से ज्यादा डिस्काउंट मिल जाए। होता है ना हमारे साथ एक ऐसा जरूर जाता है जो बहुत बिल्कुल मतलब आंखों से आंसू निकलवा देता है दुकानदार के, भाई और डिस्काउंट दे और डिस्काउंट दे। तो हम अगर खरीदने जा रहे हैं, हमें तो फ्री में मिल जाए तो ही फायदा है हमें तो। और फ्री में भी अगर हमें कोई वस्तु मिल रही है तो हम उस पर भी शक करते हैं, अच्छा फ्री में भी दे रहा है मतलब कुछ और भी है। तो हम चाहते हैं अगर कोई वस्तु फ्री मिल रही है तो 20 रुपए और रख के दे उसे, हम उस पर हमें 20 रुपए भी रख के दे दिया, अच्छा ये 2 नंबर का माल होगा, फंसवाएगा मुझे। तो मतलब सोचते बहुत हैं हम इंडियंस। तो भैया हमें तो जितना ज्यादा डिस्काउंट मिले उतना फायदा है। तो ज्यादा डिस्काउंट किस में मिला? दोनों को जोड़कर डायरेक्ट में। अगर हम खरीदार हैं तो भाई हमें डायरेक्ट डिस्काउंट लेने में फायदा है, हमें डायरेक्ट डिस्काउंट लेने में फायदा है, ठीक है। तो दोनों में फर्क होता है, दुकानदार है तो सक्सेसिव डिस्काउंट, खरीदार है तो डायरेक्ट डिस्काउंट, क्योंकि ज्यादा डिस्काउंट किसमें मिलता है? ज्यादा डिस्काउंट डायरेक्ट जोड़ने में मिलता है। 20 और 10 30, और 20 और 10 को सक्सेसिव बनाएंगे तो 28%।
है ना। चलो ठीक है, ये कॉन्सेप्ट भी आप समझे बहुत अच्छे से दुकानदार और खरीदार के पॉइंट ऑफ व्यू से। आगे चलते हैं। जैसे मैं दो डिस्काउंट, आप तीन डिस्काउंट सपोज मैं आपको देता हूं। देखो दो कॉन्सेप्ट को एक साथ लेके चलना चाहिए, फॉर्मूला भी जहां पर यूज हो वो भी, और एक अदर मेथड भी चलना चाहिए। जो मेथड बेस्ट लगे टाइम पर जो फिट हो उसको तुरंत कर देना चाहिए। जैसे मैं बताऊं, एक डिस्काउंट दस परसेंट का दिया, दूसरा साढ़े बारह परसेंट का दिया और तीसरा दे दिया सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का डिस्काउंट। अब आप बताओ इसमें आपको क्या करोगे, आप इसमें क्या फॉर्मूला लगाओगे? भाई तीन डिस्काउंट दिए हैं, तीन डिस्काउंट दिए हैं, दस परसेंट का, साढ़े बारह परसेंट का और सोलह सही दो बटे तीन परसेंट के तीन डिस्काउंट है। अब फॉर्मूला तो नहीं लगाओगे, है ना, क्योंकि यहां पर तो बटे बटे वाली संख्या है। तो तीन डिस्काउंट सक्सेसिव दिए हैं, इफेक्टिव डिस्काउंट बताना है, इफेक्टिव डिस्काउंट। तो आप इसे रेशियो मेथड से बता दो जल्दी से, क्या आपका होगा आंसर। तो आप कहेंगे सर दस परसेंट का जो फ्रैक्शन होता है ना वो एक बटे दस होता है, साढ़े बारह परसेंट का होता है एक बटे आठ और इसका होता है एक बटे छह, है ना। चलो पहला डिस्काउंट एक बटे दस का तो दस से नौ, दूसरा एक बटे आठ का तो आठ में एक का डिस्काउंट सात, तीसरा छह का तो छह में एक का डिस्काउंट पांच। अब बच्चे एक चीज और बताई थी मैंने आपको, गुणा करने से पहले एक चीज और देख लिया करो। अगर इधर की वैल्यू इधर किसी से कट रही हो तो काट दो यहीं पे गुणा करने से पहले, और इधर की वैल्यू इधर वालों से कट रही हो तो काट दो गुणा करने से पहले ही। जैसे ये पांच से कट गया पूरा दो बार, पांच दूनी दस, तीन दूनी छह, तीन तिया नौ। अब आप गुणा कर लो, अब नहीं कट रहा कुछ भी, दो अट्ठे सोलह दूनी बत्तीस, और ये कितना है सात तिया इक्कीस, यानी कि बत्तीस किसी वस्तु का अंकित मूल्य था, उसको इक्कीस में बेचा गया है तो कितने का डिस्काउंट दिया है, दस ग्यारह का डिस्काउंट। कितने का, ग्यारह का, और किस पर, बत्तीस पर, और गुणा सौ, तो चार पच्चीस और चार आठ, ग्यारह पंजे पचपन, ग्यारह दूनी बाईस और पांच सत्ताईस बटे आठ, आठ तिया चौबीस, तीन, आठ चौके बत्तीस, तीन बटे आठ परसेंट, चौंतीस सही तीन बटे आठ परसेंट का इफेक्टिव डिस्काउंट है। ओके, चौंतीस सही तीन बटे आठ परसेंट का इफेक्टिव डिस्काउंट। तो वो आपको डिसाइड करना है कि आप कौन से मेथड से जाओ। अच्छा ठीक है सर, आपने ये भी बताया फॉर्मूला मेथड दो पे लगाएंगे। जैसे मैं आपसे कहूं कि मुझे बताओ छह परसेंट और आठ परसेंट के दो डिस्काउंट है, इफेक्टिव डिस्काउंट बताओ क्या होगा। छह परसेंट और आठ परसेंट के दो डिस्काउंट है, अब आप यहां पर रेशियो से तो नहीं जाओगे क्योंकि आपको पता है कि सर छह परसेंट का जो फ्रैक्शन होता है वो बढ़ा जाता है छह बटे सौ, तो जो मेरा रेशियो होगा ना वो थोड़ा सा गड़बड़ करेगा, थोड़ा सा गड़बड़ करेगा। तो आप कहेंगे कि सर इसे तो फॉर्मूले से ही करेंगे, a plus B minus A गुणा बी बटे सौ, तो कितना हो जाएगा, आठ छह चौदह माइनस छह आठ अड़तालीस बटे सौ, तो कितना होगा fourteen minus point four eight, कितना आएगा thirteen point five two percent. कितना आएगा thirteen point five two percent का इफेक्टिव डिस्काउंट है। तो ये आपको फॉर्मूले से गए, अब ठीक है, ओके। लेकिन अगर मैं कहूं आपसे छह परसेंट, सात परसेंट और आठ परसेंट, अब बताओ अब आप क्या करोगे? अब आप क्या करोगे कि छह परसेंट, सात परसेंट और आठ परसेंट ना तो आप रेशियो से जा सकते हो क्योंकि भाई डिस्काउंट के जो फ्रैक्शन बनेंगे बड़े बड़े बनेंगे, ना आप जा सकते हो फॉर्मूले से क्योंकि फॉर्मूला तो केवल दो के लिए बताया सर, तो दोनों चीजें तो हो गई साइड। अब क्या करें, तो तीन का भी मैं डायरेक्ट एक तरीका आपको बताऊंगा जिसे आप अप्लाई करेंगे। तीन का भी, तीन से ज्यादा डिस्काउंट नहीं पूछेगा कभी, आपको परेशान नहीं करेगा तीन से ज्यादा पूछकर, है ना। तो आपने करना क्या है वो चीज मैं आपको बताता हूं। तीन का आपको मैं तरीका बता रहा हूं डायरेक्ट। बच्चे आप यहां पर दो फॉर्मूले से जा सकते हो, पहले दो में फॉर्मूला लगाओ, पहले ये a plus B minus A गुणा बी बटे सौ, इन दो में लगाएंगे और जो यहां आपको आंसर मिलेगा फिर उसको उसी फॉर्मूले को इसके और इसके साथ लगाना। तो दो बार आपको फॉर्मूला लगाना पड़ गया, पहले दो में, फिर वहां से जो मिला उसको फिर से तीसरे में, है ना। लेकिन अगर मैं इसका आपको डायरेक्ट बता दूं तो डायरेक्ट तो फिर आपको लगेगा कि हाँ सर दो दो बार फॉर्मूला लगाने से हम बच जाएंगे। तो चलिए सीखते हैं डायरेक्ट क्या कर सकते हैं। डायरेक्ट करना क्या है, दो तीन क्वेश्चन कराऊंगा, डरना मत, ये मत कहना कि ये क्या हो गया। तीन चार क्वेश्चन कराऊंगा, दिमाग में सेट हो जाएगा, सीखने की कोशिश करना। कॉपी पेन को साइड में रखेंगे। क्या करना है, एक बार तीनों को जोड़ दो, एक बार तीनों को जोड़ दो। तो तीनों को जोड़ेंगे कितना आएगा, छह प्लस सात प्लस आठ, तो कितना आएगा आठ और सात पंद्रह और छह इक्कीस। एक बार मैंने क्या किया, तीनों को ऐड किया है, प्लस क्या करना है, प्लस या माइनस, नहीं दूसरे में माइनस करना है, माइनस करना है, माइनस। हम ये फॉर्मूला ना इस तरीके का सीआई में भी पढ़ेंगे जब हम इफेक्टिव रेट निकाल रहे होंगे। दूसरे में करना है माइनस, और क्या करो, दो दो की गुणा करो, दो दो की, दो दो की कितना, सात छह बयालीस, आठ सत्ते छप्पन और छह आठ अड़तालीस।
छह आठ अड़तालीस। मैंने क्या किया, दो दो की गुणा की है, बयालीस छप्पन और पहले और तीसरे की अड़तालीस, इन तीनों को जोड़ लो, कितना आएगा, आठ छह चौदह और दो सोलह, हासिल का एक, चार पांच नौ और चार तेरह और एक चौदह, एक सौ छियालीस आ गया। यस, और अपॉन हंड्रेड कर दो, अपॉन हंड्रेड कर दो, दूसरा साइन प्लस का रखो। आपको लगेगा सर ये क्या हो गया, इतना लंबा चौड़ा तरीका थोड़ी याद रखेंगे आप, याद क्या, आपको यही सबसे ज्यादा पसंद आएगा, देखना आप। मैं फिर से कई एक बार रिपीट करूंगा, तीन चार सवाल बैक टू बैक कराऊंगा इसके ऊपर। तो तीस पहले में क्या किया हमने, तीनों को जोड़ा आया इक्कीस, माइनस का साइन लगाया, दो दो की गुणा की बयालीस छप्पन और पहले तीसरे की अड़तालीस, तीनों को गुणा जोड़ा तो एक सौ छियालीस डिवाइड बाई सौ, फिर प्लस का साइन और तीनों की गुणा कर दो, कितने के छह सत्ते बयालीस और गुणा आठ, तो आठ दूनी सोलह, हासिल का एक, आठ चौके बत्तीस और एक तैतीस, और यहां पर दो जीरो से डिवाइड किया है तो यहां पर चार जीरो से डिवाइड कर दो, ये आपका आंसर आ जाएगा। एग्जैक्ट आएगा, लगभग नहीं आएगा, एग्जैक्ट आएगा, एग्जैक्ट एग्जैक्ट आएगा। ठीक है, कैसे? आप कहेंगे 21 minus one point four six plus zero point zero double three six, है ना भाई, नीचे चार जीरो है ना, तो पॉइंट के बाद चार संख्या होनी चाहिए, तो प्लस वालों को एक साथ जोड़ लो भाई, कितना आएगा इक्कीस point zero double three six और उसमें से वन पॉइंट फोर सिक्स आप घटा दो, ये थ्री सिक्स तो आ जाएगा, तेरह में से छह गए, तेरह में से छह गए तो सात, नौ में से चार गए पांच, और ये कितना आ जाएगा, अब बीस में से एक गया तो उन्नीस, कितना आएगा nineteen point five seven three six percent. Exact कितना बना nineteen point five seven three six percent. मैं फिर से रिपीट करता हूं, करना क्या है, मुझे छह सात आठ का इफेक्टिव डिस्काउंट निकालना था, तो मैंने पहले तीनों को जोड़ा, आठ सात पंद्रह और छह इक्कीस यहां पे लिखा, फिर माइनस का साइन किया, फिर मैंने दो दो की गुणा की, छह सत्ते बयालीस, सात अट्ठे छप्पन और आठ छह अड़तालीस, इन तीनों को जोड़ा आया एक सौ छियालीस बटे सौ। फिर तीसरे में प्लस का साइन लगा के मैंने तीनों को गुणा कर दिया तो आया तीन सौ छत्तीस, यहां बटे सौ तो यहां बटे चार जीरो कर देंगे। इसको सॉल्व करेंगे, आपका आंसर इतना आ जाएगा इक्कीस minus one point four six plus zero point zero three six, इन दोनों को जोड़ा प्लस वाली को तो इक्कीस पॉइंट जीरो थ्री सिक्स, उसमें से माइनस कर दिया तो आ गया nineteen point five seven three six percent. Okay, चलो एक और एग्जांपल कराता हूं मैं आपको, ये क्वेश्चन ही है जो मैं करा रहा हूं आपको, ये सवाल ही है ये। मैंने कहा दो परसेंट, तीन परसेंट और चार परसेंट, बताओ, इसका बता दो आप जल्दी से। अब अब ना तो इसमें मैं रेशियो मेथड से जा सकता हूं, ना मैं इसमें फॉर्मूले से जा सकता हूं, क्योंकि दो बार मुझे फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, है ना। तो बताओ फिर हम इसमें कर क्या सकते हैं बच्चे? वही तीन वाला मेथड लगाएंगे। मैंने आपसे कहा एक बार तीनों को जोड़ दो, चार तीन सात और दो नौ, फिर माइनस का साइन लगाओ, दो दो की गुणा करो, तीन दूनी छह, चार तिया बारह और दो चौके आठ, तीनों को जोड़ दो, बारह और आठ बीस और छह छब्बीस और बटे सौ, एक बार माइनस तो दोबारा प्लस, तीनों की गुणा करेंगे, चार तिया बारह दूनी चौबीस, और यहां बटे सौ किया तो यहां बटे चार जीरो कर देंगे, तो कितना आएगा nine minus zero point two six plus zero point zero zero two four. बच्चे पॉइंट के बाद चार संख्या आनी चाहिए क्योंकि नीचे चार जीरो है, प्लस वालों को अलग जोड़ लो, nine point zero zero two four और उसमें से जीरो पॉइंट टू सिक्स आप घटा देंगे, कितना आएगा टू फोर तो ऐसे ही आएगा, दस में से छह गए चार, नौ में से दो गए सात, तो आंसर कितना आ गया eight point seven four two four percent, eight point seven four two four percent exact आपका ये आंसर है। ओके चलिए एक और बता दो जल्दी से, जल्दी से बताएंगे आप मुझे ग्यारह परसेंट नहीं बताएंगे सात परसेंट, नौ परसेंट और ग्यारह परसेंट। अब ये ऐसे परसेंट है कि जो हमें ना तो रेशियो मेथड से जा सकूं, ना मैं इनका इफेक्टिव दो दो का निकालकर तीन बार, फिर मुझे दो बार फॉर्मूला लगाना पड़ेगा और वो बड़ा टिपिकल हो जाएगा, फिर पॉइंट्स वगैरह की गुणा करना बड़ा टिपिकल होगा फिर। तो आप इसे कैसे करेंगे, एक बार तीनों को जोड़ो भाई, एक बार तीनों को जोड़ेंगे कितना आएगा ग्यारह और नौ बीस, बीस और सात सत्ताईस, माइनस का साइन, दो दो की गुणा करेंगे नौ सत्ते तिरसठ, ग्यारह नाम निन्यानवे और ग्यारह सत्ते सतहत्तर, जोड़ेंगे तीनों को, नौ और तीन बारह, बारह और सात उन्नीस, हासिल का एक, नौ और छह पंद्रह, पंद्रह और सात बाईस और एक तेईस, दो सौ उनतालीस बटे सौ, बटे सौ किया, यहां माइनस तो दोबारा आएगा प्लस, दोबारा आएगा प्लस, तीनों की गुणा करेंगे कितना आएगा ग्यारह नाम निन्यानवे, निन्यानवे गुणा सात कितना होता है सात नाम तिरसठ, हासिल का छह, सात नाम तिरसठ और छह उनहत्तर, यहां दो जीरो थी तो यहां चार जीरो कर दिया आपने। सॉल्व करेंगे कितना आएगा भाई, तो कितना आएगा twenty seven minus two point three nine plus zero point zero six nine three, point के बाद चार संख्या होनी चाहिए क्योंकि नीचे चार जीरो है, प्लस वालों को अलग जोड़ लो तो twenty seven point zero six nine three और उसमें से हमें घटाना है टू पॉइंट थ्री नाइन परसेंट, कितना आएगा थ्री नाइन, सोलह में से नौ गए सात, और नौ में से तीन गए छह, यहाँ छह बचा, छह में से दो गए चार, और आपका आंसर आ गया कितना, twenty four point six seven nine three percent. कितना है, twenty four point six seven nine three percent, बिल्कुल सही जवाब है। तो ये आप अब सीखे, ये आप अब सीखे किस तरीके से सवालों को एग्जैक्ट तरीके से निकाला जा सकता है, ठीक है। तो इफेक्टिव चीज भी आप सीखे, सक्सेसिव भी आप सीखे कि सक्सेसिव अगर डिस्काउंट दिया हो तो हम क्या करेंगे, ओके। तो और भी तो हम फिर सवालों के साथ ही चीजों को समझते रहेंगे। चलिए अब जैसे ये सवाल है, पहला सवाल है, एक बार देखेंगे क्या है सवाल कि एक वस्तु पर छपा हुआ मूल्य नौ सौ रुपए है। एक वस्तु पर जो हमारा छपा हुआ मूल्य है, या छपा हुआ मूल्य क्या होता है, एमआरपी होता है। एमआरपी जो एमपी मार्केट प्राइस अंकित मूल्य की बात करते हो, छपा हुआ मूल्य है वो नौ सौ रुपए है, लेकिन एक खुदरा व्यापारी इसको चालीस परसेंट के बट्टे पर खरीदकर और नौ सौ रुपए में बेच देता है, तो खुदरा व्यापारी का लाभ प्रतिशत क्या होगा? बच्चे जहां लाभ प्रतिशत पूछे ना, याद रखना आपको कॉस्ट प्राइस की जरूरत है, आपको कॉस्ट प्राइस की जरूरत है। तो आप कॉस्ट प्राइस निकालो सबसे पहले। बच्चे मुझे डेली बताने की जरूरत आपको ना पड़नी चाहिए कि मैं आपको केवल पढ़ाई से अलग अगर कोई कमेंट करोगे सवाल से अलग, तो केवल चार कमेंट तक मैं आपको मौका दूंगा, फिर आपको ब्लॉक कर दिया जाएगा। क्योंकि मैंने क्लास की फर्स्ट क्लास में बोला था सीजीएल का बैच है, मुझे सौ बच्चे ही चाहिए, लेकिन वो सीरियस होने चाहिए। मुझे नहीं है जरूरत भीड़ करने की कि मेरी क्लास में इतनी सारी भीड़ हो, आसान आसान सवाल करके बच्चों को अरे ऐसा आएगा सीजीएल में मैं भी निकालूंगा सीजीएल, ऐसा आएगा सीजीएल मैं भी ना भैया सीजीएल है, अच्छा लेवल आएगा, अफसर ऑफिसर बना रहे हैं वो आपको, तो ए बी सी डी दस परसेंट पाँच परसेंट में ऑफिसर नहीं बनते हैं, खुद सोचो इस बात को। तो उस चीज़ के लिए मेहनत करनी पड़ेगी आपको, तो वो भीड़ से हटके चलना पड़ेगा आपको। तो प्लीज़ आप एक्स्ट्रा कमेंट ना करें, रजनीश जो भी एक्स्ट्रा कमेंट करे उसको ब्लॉक कर देना, ठीक है, एक परमानेंट चैनल से ब्लॉक कर देना, ठीक है। उसने कहा एक वस्तु पर छपा हुआ मूल्य नौ सौ रुपए है, लेकिन एक खुदरा व्यापारी इसको चालीस परसेंट बट्टे में खरीदकर नौ सौ रुपए में बेच देता है, तो खुदरा व्यापारी का लाभ प्रतिशत बताओ क्या होगा। तो आप मुझे बताओ कि छपा हुआ मूल्य यानी कि उसका एमआरपी कितना है, उसका एमआरपी है नौ सौ रुपए। कितना है भाई, नौ सौ रुपए। अब उसने कहा कि एक खुदरा व्यापारी यानी कि रिटेलर जो है वो चालीस परसेंट बट्टे में खरीद कर लाता है, अब रिटेलर है भाई, वो थोक विक्रेता से खरीदेगा, तो वो डिस्काउंट कितना मिला उसको? उसको 40% का डिस्काउंट मिला। तो भाई रिटेलर के लिए खुद सॉरी खुदरा व्यापारी के लिए, खुदरा व्यापारी के लिए क्रय मूल्य कितना हो गया? खुदरा व्यापारी के लिए क्रय मूल्य हो गया कि उसका 900 रुपया एमआरपी था और 40% के डिस्काउंट पर अगर वो लाया है तो बच्चे क्या वो 60% में लाया होगा? यस और नो। अगर 900 रुपए उसका अंकित मूल्य था और वो 40% के डिस्काउंट पर यानी कि 60% में लाया होगा। दो जीरो से दो जीरो खत्म, नौ छिक्के चौवन, यानी कि वो 540 में खरीद कर लाया होगा। मुझे कॉस्ट प्राइस निकालना जरूरी था क्योंकि मुझसे उसने क्या पूछा, मुझसे उसने लाभ प्रतिशत पूछा है और उसने कहा कि उसने 900 में बेच दिया, यानी कि अब उसका जो सेलिंग प्राइस है वो कितना है, 900। तो जो चीज वो 540 में खरीद के लाया वो 900 में बेच दिया, तो कितने का उसे प्रॉफिट हुआ? प्रॉफिट हुआ उसे छह तीन सौ साठ रुपए का प्रॉफिट हुआ भाई। कितने का हुआ? 360 रुपए का। और लाभ हो या हानि हो हमेशा क्रय मूल्य पर होते हैं। तो 540 और गुणा 100, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौवन, यानी कि दो सौ बटे तीन। आपका आंसर आएगा 66 सही दो बटे तीन परसेंट आंसर ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल सही जवाब होगा। ठीक है, छियासठ सही दो बटे तीन परसेंट का बिल्कुल सही जवाब होगा। चलिए भाई, आप लोगों को मैं कितनी बार बता चुका हूं, आप लोग नए हो अभी फील्ड में, अभी आप लोगों के अंदर जुनून आया है कि 20,000 वैकेंसी है मैं लगूंगा, और बच्चे मैं गारंटी देता हूं आप 100% लगोगे, 100% लगोगे। मैं सेलेक्टेड हूं, मैं हवा में नहीं फेंक रहा कोई चीज, आप 100% लगोगे। मैंने आगे कंपटीशन देखा है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी सीरियसनेस से हटे तो बच्चे सीजीएल के जो बच्चे हैं ना वो हवा खराब कर देते हैं, जो चार तीन तीन चार चार साल से तैयारी कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप उनके बराबर नहीं पहुंच सकते, आप सीरियस रहो, ढाई महीने में उनकी बराबर तो क्या उनको 4 किलोमीटर पीछे फेंक के मारोगे आप, अगर सीरियस हो तो। आप सीरियस नहीं हो तो जो चीज आप नॉन सीरियस होकर पढ़ रहे हो ना वो ऑलरेडी वो पढ़ चुके हैं। सीरियस होकर पढ़ोगे तो उनको सरपास कर जाओगे, भाई जो तू 4 साल में नहीं कर पाया अब क्या करेगा, हट हमें चलने दे आगे, ऐसे करके जाओगे। लेकिन अगर सीरियस नहीं हो तो वो आपके, वो आपसे आगे हैं फिर, तो बी सीरियस। उसने कहा एक वॉशिंग मशीन का अंकित मूल्य 12,000 रुपए है, एक व्यक्ति उसे 10% और 20% की क्रमिक छूट पर खरीदता है, यदि वह उसे 10,800 में बेचे तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होगी। यहां पर सबसे पहले आपको उसका क्या निकालना है, कॉस्ट प्राइस निकालना है कि कितने में उसने खरीदा है। आप देखेंगे वॉशिंग मशीन का जो अंकित मूल्य है वो कितना है, 12,000 रुपए। अब एक व्यक्ति ने उसे दो डिस्काउंट में खरीदा है, 10% और 20%। तो सबसे पहले तो उसका कॉस्ट प्राइस आपको निकालना है। भाई पिछले सवाल में तो एक ही डिस्काउंट था 40% का, यहां पर डबल डिस्काउंट आपको दे दिया, डबल डिस्काउंट। तो अंकित मूल्य कितना है? बारह हजार। आप डायरेक्ट उसका आंसर निकालेंगे, डायरेक्ट कॉस्ट प्राइस निकालेंगे, देखना कैसे। बच्चे मुझे एक बात बताओ, अगर पहला डिस्काउंट दस परसेंट का है, उसने दो डिस्काउंट लिए बीस और दस के, इफेक्टिव निकालना है। अगर पहला डिस्काउंट दस परसेंट का है तो कितने परसेंट में उसने खरीदा होगा? सपोज उसके पास दूसरा डिस्काउंट था ही नहीं, अगर वो पहला डिस्काउंट दस परसेंट का है तो कितने परसेंट में वो खरीदता? दस परसेंट का डिस्काउंट मिलता, क्या वो नाइंटी परसेंट में खरीदता? जी सर, वो नाइंटी परसेंट में खरीदता, अंकित मूल्य का नाइंटी परसेंट, बारह हजार का नाइंटी परसेंट में वो खरीदता। दूसरा डिस्काउंट बीस परसेंट का भी पीछे पीछे खड़ा था, तो दूसरे डिस्काउंट ने कहा भाई मैं भी हूं बीस परसेंट लाइन में, तो अगर दूसरा डिस्काउंट बीस परसेंट का तो फिर अब कितने में खरीदेगा? क्या वो अब अस्सी परसेंट में खरीदेगा? तो ये अस्सी परसेंट हो गया। तो आप मुझे बताओ उसका कॉस्ट प्राइस कितना होगा? कॉस्ट प्राइस कितना होगा भाई? दो जीरो से दो जीरो खत्म, दो जीरो से दो जीरो खत्म, कितना जाएगा? जीरो बारह निम्मा एक सौ आठ, एक हजार अस्सी और गुणा आठ, आठ जीरो जीरो आठ अट्ठे चौसठ, छह आठ जीरो जीरो छह और आठ एकम आठ, यानी कि एट सिक्स फोर जीरो उसका कॉस्ट प्राइस है, एट सिक्स फोर जीरो उसका क्रय मूल्य है। सवाल ने कहा कि भाई वो दस हजार आठ सौ में बेच रहा है, तो सेलिंग प्राइस कितना है? दस हजार आठ सौ। तो यहां पर तो उसे प्रॉफिट हुआ है। सर कितना प्रॉफिट हुआ आप बता दीजिए भाई, घटाइए जीरो, दस में से चार गए छह, सात में से छह गया एक और, अ, दस में से आठ गए दो, इक्कीस सौ साठ का प्रॉफिट हो गया। तो प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है तो आप कहेंगे इक्कीस सौ साठ बटे एट सिक्स फोर जीरो और गुणा सौ, जीरो से जीरो खत्म, दो चौके आठ, सोलह चौके चौसठ और चार से जाएगा पूरा पच्चीस परसेंट। तो भाई कितना परसेंट का प्रॉफिट हो गया? पच्चीस परसेंट का उसे प्रॉफिट हो गया। टोटल काम किसका था निकालने का? कॉस्ट प्राइस का। यहां तक आपने निकाला। अब देखो ये तो हमने किया है सौ वाले मेथड से, आप इसे इफेक्टिव डिस्काउंट भी देखो, इफेक्टिव डिस्काउंट दिमाग में निकलना चाहिए अब यार, अब दिमाग में निकलना चाहिए। कैसे? आप मुझे बताओ कि बीस और दस परसेंट के दो डिस्काउंट है, तो इफेक्टिव कितना होगा? सर इफेक्टिव का फॉर्मूला आपने बताया है A plus B minus A गुणा बी बटे सौ। दिमाग में चलना चाहिए, हर चीज पेन से कॉपी पर नहीं जानी चाहिए। समय कम होता है एग्जाम में, मैं फिर बोल रहा हूं, एक एक चीज कॉपी में लिख के करोगे ना तो पेपर छूट जाएगा। आधी से ज्यादा चीजें आपके दिमाग से ही बन के आनी चाहिए, रेडीमेड बन के आनी चाहिए।
आपके दिमाग से ही। आपने देखा 10 और 20, तो 20 और 10 30, 30 माइनस दो सौ बटे सौ, यानी कि ये 28% का इफेक्टिव डिस्काउंट बनेगा। कितने का सर? ये 28% का। ये भी दिमाग में बनना चाहिए, और दिमाग में इसके बाद एक स्टेप और बनना चाहिए कि अगर 28% का डिस्काउंट हमें मिला तो वो 72% में मिला, बेचा गया होगा। अगर मैं दुकानदार हूं, खरीदार हूं तो 72% में मिला होगा। तो 12,000 का तुरंत अब पेन जो चलेगा वो इतना चलेगा, 12,000 का 72% निकालने के लिए। जीरो बारह, आपका कितना आएगा कॉस्ट प्राइस, ये जीरो आ गया, बारह दूनी चौबीस हासिल के दो, बारह सत्ते चौरासी और दो छियासी, यानी कि आपका कॉस्ट पेन जो चलेगा ना वो केवल इन दो लाइन पर चलना चाहिए, यहां तक और 72% तक आपका कोई पेन नहीं चलना चाहिए। दिमाग से रेडीमेड चीजें बाहर आनी चाहिए बन के अंदर से, ठीक है। तो अब आपको तो कोई दिक्कत ही नहीं, इतने में खरीदा इतने में बेचा इतने का फायदा, हटाओ आगे, चलो आगे चलते हैं। इसका बताना जल्दी से, रेडीमेड बनाओ, दिमाग से रेडीमेड बना के बाहर निकालना। पेन कॉपी की जरूरत हमें उतने काम के लिए पड़नी चाहिए जितना हमारा दिमाग कहता है कि भाई बस कर, सारा काम मुझसे ही कराएगा, कुछ हाथ से और पेन से भी कर ले, तब जब तक दिमाग ना बोल दे। और दिमाग को तो आप कुछ काम कराते हो नहीं, सारा काम हाथ में रगड़े जा रहे हो, क्यों भाई? सबसे बड़ा दिमाग ह्यूमन माइंड, भगवान ने इतनी अच्छी चीज हमको दी है, उसका यूज करो। आप देखो भाई 30 और 10 का इफेक्टिव डिस्काउंट अगर मैं पूछूं तो 30 और 10 40, 40 में से 300 बटे सौ तीन गए 37%, कितना 37%, ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल सही हो जाएगा। यस, है ना भाई, A plus B minus A गुणा बी बटे सौ आप रखिए, 37% ही आपका आंसर आ जाएगा। ओके चलो नेक्स्ट चलते हैं। सवाल देखिए, डरना मत सवाल को देखकर, क्योंकि मैं ये कॉन्सेप्ट आपको सिखा चुका हूं क्लास के शुरू में ही कि दुकानदार के लिए फायदा कौन सा है और खरीदार के लिए फायदा कौन सा है। वही सेम चीज है, सेम चीज है ये। उसने कहा कि पीयूष कोई भी सामान खरीदता है, ओके, सूची मूल्य निर्धारित करता है और क्रय मूल्य से 60% अधिक अंकित करना, ये दूसरा सवाल है, 60% अधिक अंकित करता है, कोई दिक्कत नहीं है। इस निर्धारित मूल्य पर वह 25 और 5% के दो क्रमिक छूट देकर बेचता है, तो अब वह कितने प्रतिशत लाभ कमाएगा? अरे वाह, बढ़िया सवाल है भाई, बहुत बढ़िया सवाल है। देखिए एक बार, चलिए हुआ क्या, सूची पीयूष ने कोई भी सामान खरीदा और सूची मूल्य, सूची मूल्य यानी कि जो उसका मार्केट प्राइस था ना, सूची मूल्य निर्धारित करता है जो उसके खरीदने वाले से 60% ज्यादा है। हमें नहीं पता पीयूष ने वो सामान कितने में खरीदा था, लेकिन हमें यह पता है कि जितने में पीयूष ने वो सामान खरीदा है उससे 60% ज्यादा उसका अंकित मूल्य रखा है। तो क्या यहां से मैं आपसे कहूं कि सीपी और एमपी अगर सीपी 100 है, अगर सीपी 100 है तो एमपी 60% ज्यादा, क्या उसका अंकित मूल्य 160 होगा? यहां तक कोई दिक्कत है किसी को? अगर उसने 100 में खरीदा तो 160 में बेचा होगा। अब उसने कहा कि भाई वो इस पर निर्धारित मूल्य पर, निर्धारित यानी कि 160 पर दो डिस्काउंट देता है 25 और 5 के, तो इन डिस्काउंट के बाद उसने कितने में बेचा होगा, वो सेलिंग प्राइस आप निकालो, क्योंकि क्रय मूल्य आपके पास है, आपके पास सेलिंग प्राइस आना बहुत जरूरी है, तभी आप लाभ बता सकते हो कि कितने में खरीदी कितने में बेची, लाभ प्रतिशत तभी पता चलेगा। चलिए बताएंगे जल्दी से, करिए, बताओ जल्दी से क्या होगा। तो आप कहेंगे सर उसने पच्चीस परसेंट और पांच परसेंट के दो डिस्काउंट दिए, तो आप इफेक्टिव डिस्काउंट निकाल के भी आप बता सकते हो कितने में बेचा। आप उसका इफेक्टिव डिस्काउंट के बिना रेशियो से भी जा सकते हो, इसका आप रेशियो बना सकते हो फ्रैक्शन, पच्चीस परसेंट का एक बटे चार, पांच परसेंट का एक बटे बीस। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो कि अगर 160 उसका अंकित मूल्य है तो भाई एक डिस्काउंट 25% का तो 75% में बेचा होगा, दूसरा डिस्काउंट 5% का तो 95% में बेचा होगा। ओके, तो यहां से आप डायरेक्ट सेलिंग प्राइस निकाल सकते हो। तो 25 3 75, 25 चौके 100, 4 से जाएगा 4 चौके 16, 40 बार, है ना। तो 20 दूनी 40 और 20 पंजे 100, 5 से जाएगा 19 बार, 19 तिया सत्तावन दूनी 114, यानी कि उसका जो सेलिंग प्राइस है वो 114 आ गया, 114। अब सवाल ने कहा कि कोई चीज 100 रुपए में खरीद कर अगर 114 में बेच दी तो भाई उसे 14% का डायरेक्ट फायदा हो गया कि नहीं हुआ? भाई परसेंट प्रॉफिट का क्या मतलब है? 100 से जितना ज्यादा हो उतने ही परसेंट का। अगर यहां पर होता सेलिंग प्राइस 105 का तो 100 से 105 5% का प्रॉफिट होता। अगर 128.6 तो 100 से 128.6 तो 128.6% का प्रॉफिट सीधा सीधा हो जाता। आप ऐसे भी कर लो कि भाई 14 फायदे में, 14 क्रय मूल्य कितना है 100 और गुणा 100, ये 100 100 तो हमेशा कटने ही है, तो आपका आंसर वही आएगा जो इनका डिफरेंस है। तो आंसर कितना होगा 14%, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट चलते हैं, आइए सवाल पे एक बार करेंगे, बताइए।
इतना सफिशिएंट है? मैंने कब बोला इतना सफिशिएंट है? अभी तो क्लास शुरुआत हुई है मेरे भाई, अभी तो क्लास की शुरुआत हुई है। हाँ, दो चैप्टर जो मैंने आपको पढ़ाए हैं, प्रॉफिट लॉस और, अ, परसेंटेज, वो मेंस लेवल तक के पढ़ा दिए मैंने आपको, उससे बाहर मेंस लेवल का सवाल भी नहीं जाएगा, देख लेना आप अप्रैल में अगर आप मेंस, आप प्री, आप, मैं भगवान से दुआ करूंगा कि आप अच्छे से मेहनत करो, प्री क्वालिफाई करो। मेंस में जब आप बैठोगे ना तो मेंस में आप देखना जो मैंने अब आपको दो चैप्टर पढ़ा दिए उससे बाहर नहीं जाएगा परसेंटेज प्रॉफिट लॉस का कोई भी क्वेश्चन। अब आपको कहीं और जाके पढ़ लो, नए नए सवाल मिलेंगे, बड़े बड़े सवाल मिलेंगे, बहुत बड़े बड़े सवाल मिलेंगे, तो उसमें कुछ फायदा है नहीं। अपने लेवल का पढ़ना है, उससे एक या दो स्टेप ऊपर पढ़ना है बस। ऐसा नहीं कि आप हाई फाई पढ़ लो यार, एक घंटे में सौ क्वेश्चन करने होते हैं, हाई फाई करके क्या करोगे। अब मेंस में भी क्या करना है, मेंस में भी एक घंटे में तीस क्वेश्चन मैथ के, तीस क्वेश्चन रीजनिंग के, एक घंटे में साठ क्वेश्चन का वैसे ही बर्डन है। अब पूरे पेज भर के थोड़ी सवाल दे देगा मैथ का वो हमें। एग्जामिनर को पता है कि अगर मैं इसको जितना टफ सवाल दूंगा ये नहीं कर पाएगा उसे। तो सोचने, थोड़ा टेक्निकली सोचने वाली बात है। तो किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर ग्राहक को ढाई परसेंट का बट्टा दिया जाता है, तो व्यक्ति ने उनतालीस में खरीदा, तो वस्तु का अंकित मूल्य क्या होगा। देखो सवाल आसान है, लेकिन यहां पर थोड़ा सा सोचना है कि ढाई परसेंट इसका क्या करें सर, इसका क्या करें। तो आप मुझे बताओ ढाई परसेंट का, ढाई परसेंट को मैं फ्रैक्शन में कैसे लिखूं, दो दूनी चार और एक, पांच बटे दो परसेंट, और पांच बटे दो को आप लिख सकते हो पांच बटे दो गुणा सौ, फ्रैक्शन में बीस बार जाएगा, यानी कि एक बटे चालीस। ये था बस ढाई परसेंट को एक बटे चालीस लिखना था कि कोई वस्तु का अंकित मूल्य अगर चालीस है तो उसको एक के डिस्काउंट पर उनतालीस में बेचा गया है। एक के डिस्काउंट पर एसएससी का मैं आपको जितना अनुभव उससे मैं आपको बताऊं, एसएससी में वो आपको सवाल में नहीं कैलकुलेशन में घुमाएगा, और घुमाता है हमेशा से। सवाल हार्ड नहीं बनते एसएससी में, कैलकुलेशन हार्ड बनती है। कैलकुलेशन पे वर्क करो, आसान सवालों में अच्छी कैलकुलेशन लेकर आओ तो एसएससी में आप कामयाब हो। ठीक है, तो यहां पर आप कहेंगे चालीस की कोई अंकित वस्तु थी, एक रुपए का डिस्काउंट तो उनतालीस में बेच दी गई, और सवाल कह रहा है कि व्यक्ति ने उनतालीस में खरीदी, तो उनतालीस यूनिट का मान उनतालीस रुपए, एक यूनिट का मान एक रुपया, तो भाई चालीस यूनिट का मान कितना होगा, चालीस यूनिट का मान होगा चालीस रुपया। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही बात है। यानी कि वस्तु का जो अंकित मूल्य है कितना है, चालीस रुपए, बिल्कुल सही जवाब। नेक्स्ट चलते हैं, सवाल आता है ये। हाँ, अब यहां पर आप मुझे बताओ, जो मैंने क्लास की शुरुआत में आपको बताया था वो कॉन्सेप्ट अब यहां पर काम आएगा। करिए, कि सवाल क्या है कि एक लाख रुपए के बिल पर मिलने वाली 40 परसेंट की कटौती और 36 और 4 परसेंट की सतत कटौतियों का अंतर, ये वही तो सवाल है। अगर हमने वो कॉन्सेप्ट ना पढ़ा हो तो भाई आप कहेंगे कि सर एक 40 परसेंट की कटौती है, एक बार कह रहा है 36 और 4 परसेंट की, सर ये भी तो 40 परसेंट होता है तो डिफरेंस तो इनका जीरो आएगा, आंसर ऑप्शन नंबर ए, इस तरीके से आप बोलोगे। लेकिन नहीं, मैंने आपको कहा कि अगर डिस्काउंट को दो में डिवाइड कर देगा तो भाई वो सक्सेसिव डिस्काउंट हो जाएगा, वो सक्सेसिव डिस्काउंट हो जाएगा। तो आपको यहां डिफरेंस निकालना है उनका। और याद रखना डिफरेंस का डायरेक्ट मैं बता रहा हूं होता क्या है भाई, आपके पास दो है, एक है 36 और एक है 4। एक बार तो आपने इनको डायरेक्ट जोड़ दिया, 40 आ गया। एक बार आपने इनको सक्सेसिव जोड़ा तो कितना आएगा, A plus B minus A गुणा बी बटे सौ। तो 36 और 4 40 माइनस ए गुणा बी बटे सौ। अब जो अंतर है बच्चे, ये तो 40 है, ये भी 40 है, जो अंतर होगा क्या वो ए गुणा बी बटे सौ होगा कि नहीं होगा? क्या जो अंतर होगा क्या वो ए गुणा बी बटे सौ होगा कि नहीं होगा? जी हाँ सर, बिल्कुल होगा। तो आपको करना क्या है कि जो अंतर आपको निकालना है, अंतर हमेशा, अंतर हमेशा जब भी 36 और 4 40 और अकेला 40, दो सक्सेसिव का योग सिंगल के बराबर हो, जब भी दो सक्सेसिव का सम सिंगल डिस्काउंट के बराबर हो तो जो इनका अंतर होता है वो होता है ए गुणा बी बटे सौ। डायरेक्ट आप अंतर का फॉर्मूला या फिर ये कॉन्सेप्ट ही मैंने आपको सिखाया कि 40 है, 40 में से ये घटेगा और यही इन दोनों का अंतर हो जाएगा। तो अंतर बराबर क्या होता है, ए गुणा बी बटे सौ। और कंडीशन क्या है कि दो सक्सेसिव का योग सिंगल वाले के बराबर होना चाहिए, दो सक्सेसिव का योग सिंगल वाले के बराबर होना चाहिए, तो अंतर होता है ए गुणा बी बटे सौ। तो आपके पास कितना है भाई, एक लाख रुपया, और ए गुणा बी बटे सौ अंतर हो जाएगा, अंतर ही उसने पूछा है, तो 36 गुणा चार बटे सौ यानी कि एक सौ चवालीस बटे सौ, तो 1.44% ये आपका डिफरेंस आएगा 40% की कटौती और 36 और 4% की सक्सेसिव कटौती के बीच में कितना आएगा, 1.44% का। तो 1.44 अपॉन 100 और इंटू 1 लाख, ये पॉइंट हटेगा दो जीरो, तो चार जीरो से चार जीरो खत्म, कितना आएगा 1440 रुपया। कितना आ गया भाई 1440 रुपया, ऑप्शन नंबर 2। देखो पता चला ना कि जब भी सक्सेसिव की बात होगी तो डिस्काउंट थोड़ा सा कम मिलेगा, थोड़ा सा कम दोनों के योग से, और वो 1440 कम मिला है इसमें। इस सवाल को करिए, बताओ जल्दी से क्या होगा सवाल का आंसर। आप कहेंगे 35% छूट, 20 और 20% की क्रमिक छूट पर राशि में 22 रुपए का अंतर है, तो बिल की राशि क्या होगी? यहां पर अंतर ए गुणा बी बटे सौ मत कर देना बच्चे, यहां पर मत कर देना, क्योंकि मैंने इसकी कंडीशन आपको बताई है कि ये डिफरेंस तब होगा जब दो सक्सेसिव का सम सिंगल वाले के बराबर आ रहा हो। यहां तो 35% की एकल छूट है और ये 20-20% की दो क्रमिक है, 20 और 20 40, क्या 35 के बराबर है? 35 के बराबर नहीं है। तो यहां डिफरेंस ए गुणा बी बटे सौ मत लगा देना, यहां आपको इनका सक्सेसिव निकालना पड़ेगा। भाई एक डिस्काउंट कितना है? एक डिस्काउंट तो 35% का है और जो दूसरा है वो सक्सेसिव है किस किस के? 20 और 20% के। तो फॉर्मूला दिमाग में ही चीजें रेडीमेड बना के निकालो, 20 और 20 40 माइनस 4 36, कितना आएगा? 36% का डिस्काउंट बनेगा। कितना? 36% का डिस्काउंट बनेगा। A plus B minus A गुणा बी बटे सौ लगाया, 20 और 20 में तो 36% का डायरेक्ट आपके दिमाग से निकल के आया सर 36%। और इनका जो डिफरेंस है वो कितना है भाई? 35 और 36 का। आप कहेंगे सर डिफरेंस तो 1% है और उसने तो 22 रुपए कहा है, तो बिल की अंकित राशि वो तो 100 रुपए होती है, तो आएगा 2200। क्या होता है? 2200। आपका ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल सही जवाब होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ये रहा, यहां आप देख लेना क्या दो सक्सेसिव का सम सिंगल वाले के बराबर है, अगर है तो डिफरेंस होगा ए गुणा बी बटे सौ। That's it. देखो उसने कहा कि एक साइकिल का सूची मूल्य 2100 रुपए है, एक दुकानदार उस पर 28% की छूट देकर बेचता है तथा एक अन्य दुकानदार उस पर 16 और 12% की दो क्रमिक छूट देकर बेचता है। दोनों दुकानदार द्वारा दी गई छूट की राशि में डिफरेंस आपने बताना है। वही सवाल है, वही सवाल है, सेम चीज है कि भाई 2100 रुपए की कोई राशि है, 2100 रुपए का कोई आ, साइकिल है, उसने कहा कि एक डिस्काउंट तो 28% का डायरेक्ट दिया गया और दूसरा जो डिस्काउंट है वो 16% और 12% के सक्सेसिव डिस्काउंट दिए गए हैं। अब अगर आपने ये चीज ना पढ़ी हो तो 16 और 12 आप कहोगे सर 28 होता है, ये भी 28% हो गया सर, ये भी 28% है सर, डिफरेंस जो अंतर है वो तो जीरो आएगा, ऑप्शन नंबर 1 होना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है, जब भी बात सक्सेसिव की होगी तो डिस्काउंट थोड़ा सा कम मिलेगा।
कितना कम मिलेगा वो आप आराम से बता सकते हो। आपने देखा सर 16 12 28 सिंगल के बराबर है, तो यहां पर जो डिफरेंस है, जो अंतर है, वो होता है ए गुणा बी बटे सौ परसेंट, ए गुणा बी बटे सौ परसेंट का डिफरेंस होता है। तो आप कहेंगे 16 गुणा 12 बटे सौ, तो बारह छिंग बहत्तर हासिल के साथ, बारह कम बारह और सात उन्नीस बटे सौ परसेंट, यानी कि आप कहेंगे 1.92%। कितना आएगा? 1.92%। बिल्कुल सही जवाब। निकाल लीजिए अब उसका 1.92%। भाई 2100 का 1.92% निकाल लो, कितना आएगा? आप कहेंगे सर 2100 गुणा 1.9, 19.2 नहीं, 1.92%, ठीक है, 1.92 बटे सौ, पॉइंट हटेगा और दो जीरो, दो जीरो से दो जीरो गई, भाई कितना आएगा? इक्कीस दूनी बयालीस हासिल के चार, इक्कीस निम्मा एक सौ नवासी और चार एक सौ तिरानवे, उन्नीस, इक्कीस एकम इक्कीस और उन्नीस कितना होता है? इक्कीस एकम इक्कीस और उन्नीस होता है चालीस, बटे सौ था तो आएगा 40.32 रुपया। कितना आएगा? 40.32, ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल सही जवाब है। ओके चलिए बताएंगे जल्दी से इस। अब तो आप, अब तो आप परफेक्ट हो चुके हो, अब तो आप परफेक्ट हो चुके हो, अब ये सवाल आप बता सकते हो। बच्चे मैंने ये कई सारे सवाल क्यों लेकर आया हूं, क्योंकि डिस्काउंट से इस तरह के सवाल बहुत आते हैं कि एक डिस्काउंट इतना दे दिया, दो सक्सेसिव दे दिए, और बताओ। उसने कहा कि शंकर 30% और 10% के क्रमिक छूट पर एक घड़ी खरीदता है, 444 की टोटल डिस्काउंट मिलते हैं, डिस्काउंट मिलता है। ओके, यदि वह घड़ी को किस मूल्य पर बेचे कि 40% का लाभ हो। देखो अब यहां पर, अ, शंकर के लिए उसका क्रय मूल्य, गौरव भारद्वाज को, अ, परमानेंट ब्लॉक करो, हे प्रिया गुप्ता, इसी बात पर मैं आपको ब्लॉक करा रहा हूं। चलो ठीक है, शंकर 30% और 10% की दो क्रमिक छूट पर एक घड़ी खरीदता है, तो सबसे पहले तो शंकर का कॉस्ट प्राइस बताओ, शंकर का क्रय मूल्य क्या है, शंकर का क्रय मूल्य क्या है। उसने कहा टोटल 444 के डिस्काउंट मिलता है, तो आपके दिमाग से रेडीमेड बन के आना चाहिए कि 30% और 10% का इफेक्टिव डिस्काउंट कितना होता है। तो आप कहेंगे सर 30% और 10% का इफेक्टिव होगा 30 और 10 40, 40 माइनस 3 कितना, 40 माइनस 3 यानी कि आपका जो इफेक्टिव होगा 37%। आपके दिमाग से रेडीमेड बन के आया। रेडीमेड कैसे बन के आया? A plus B minus A गुणा बी बटे सौ से। तो रेडीमेड बन के आया कितना भाई, कमेंट नीचे कर दो, है ना। कितना आया? ये आया 37% और उसने कहा ये 444 के बराबर है। यहां से 100% का मान निकालना, या 100% की भी जरूरत नहीं है बच्चे, आप 1% का मान बताओ मुझे कितना होगा, तो आप कहेंगे 444 बटे 37, भाई 37 एकम 37, 4 3 7, सैंतीस दूनी चौहत्तर, एक परसेंट का मान 12। बच्चे आपको कॉस्ट प्राइस निकालने की कोई लोड नहीं है, कोई जरूरत नहीं है। क्यों? मैं आपको बताता हूं। उसने कहा कितने पर बेचे कि उसे 40% का लाभ हो। बच्चे जब किसी वस्तु पर 40% का लाभ हो, जब किसी वस्तु पर 40% का लाभ हो तो क्या उस वस्तु को 140% में बेचा जाएगा? यस और नो? बिल्कुल होगा, है ना। तो आप कहेंगे अगर 40% का लाभ है तो 140% में उसे बेचा जाएगा। तो 1% का मान 12, तो 140% का मान आप डायरेक्ट निकाल लो, 12 गुणा 140, तो बारह जीरो जीरो, बारह चौके अड़तालीस, बारह एकम बारह और चार सोलह। आपका जो आंसर आएगा वो आएगा 1680। हाँ बिल्कुल सही है, कोई बात नहीं है, ऑप्शन में मैच नहीं कर रहा, काहे परेशान हो रहे हो। अच्छा ऑप्शन भी आ रहे थे आपके, बड़े तेज हो रहे हो यार, ऑप्शन भी आ रहे थे बहुत सारे बच्चों के। तो मैं पहले देख रहा था सर ऑप्शन नंबर सी, और एक ने तीन चार कमेंट क्या किया, उसके पीछे 4 5 6 10 12 लग गए, यही आंसर है। अब भी आ रहा है एक का 1058.4, देख लो, अब भी आ रहा है एक का, तो क्या बोलूं, चलो कोई बात नहीं, अगले सवाल पर चलते हैं। चलो इस सवाल पे आएंगे बच्चे। ये सवाल देखिए एक बार। एक व्यापारी किसी वस्तु का अंकित मूल्य लागत से 10% अधिक तय करता है, कुछ बट्टा भी देता है और उसे 1% की हानि होती है, तो उसका बट्टा प्रतिशत क्या है, उसका डिस्काउंट परसेंट क्या है, बताओ। आसान है सवाल, जल्दी से बताओ। Sir please R O R O का बैच लेकर आओ, बहुत देर से कमेंट बच्चा कमेंट कर रहा है बच्चा, अभी लेकर आ रहा हूं बच्चे, ये क्लास तो कंप्लीट कर लो मेरे भाई। ओके, इसके बारे में बहुत जल्दी सोचा जाएगा और बिल्कुल आपकी बात कंसर्न पे है और ठीक है, मैं डिस्कस करूंगा इस बारे में। ओके, उसने कहा एक व्यापारी किसी वस्तु का अंकित मूल्य लागत से 10% ज्यादा तय करता है, कुछ बट्टा देता है और उसे 1% की हानि हो जाती है, तो कितने परसेंट का उसने डिस्काउंट दिया?
कितने परसेंट का उसने डिस्काउंट दिया? आप मुझे बताओ, एक व्यापारी किसी वस्तु का अंकित मूल्य लागत से 10% ज्यादा तय करता है, यानी कि लागत अगर उसकी 100 है, लागत अगर उसकी 100 है तो उसने कितना अंकित कर दिया? 10% ज्यादा, यानी कि 110 उसने अंकित कर दिया। लेकिन उसने बात को थोड़ा सा घुमाया, डायरेक्ट नहीं बोला उसने, उसने बात को थोड़ा सा घुमाया। उसने कहा कि उसने कुछ डिस्काउंट दिया, अगर वो डिस्काउंट की वैल्यू आपको दे देता तो आप 110 पे निकाल देते हो डिस्काउंट, लेकिन उसने ऐसा नहीं कहा। उसने कहा कि उसने कुछ बट्टा दिया और उसे ऐसा करने पर 1% की हानि हो गई। आपके दिमाग में एक कोने में एक बात बैठी हुई है कि अगर हानि कहेगा या लाभ कहेगा मुझे किस पर मिलेंगे, मुझे कॉस्ट प्राइस यानी कि क्रय मूल्य पर मिलेंगे। तो अगर 1% की हानि हुई है ना, तो वो 1% की हानि लागत पे हुई होगी, तो भाई 99 में बेचा होगा, ये सेलिंग प्राइस है। अब आप बता सकते हो डिस्काउंट कितने परसेंट का दिया। कि किसी वस्तु का अंकित मूल्य 110 है और उसे 99 में बेचा जाए तो डिस्काउंट मिलेगा सर 11 का, और कितने पर? 110 पर, और इंटू 100। जीरो से जीरो खत्म, 11 से 11 खत्म, 10% का डिस्काउंट है। ऑप्शन नंबर 2 बिल्कुल सही जवाब। कितना? 10% का डिस्काउंट। अच्छा, पिछली क्लास की वीडियो बच्चे आप ऐसा करना, प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे, ऊपर ही मिल जाएंगे प्लेलिस्ट में। ना भी मिले ना तो आप सर्च में डालना चयन बैच SSC CGL, SSC CGL चयन बैच डाल देना, तो सारी की सारी वीडियोस आपकी वहां पर प्लेलिस्ट आ जाएगी। अच्छा, चेक करना पड़ेगा सौरभ बुंगला भाई 756 का 100। अच्छा ठीक है, मैं एक बार देख लेता हूं। हाँ, हो सकता है भाई हमसे ही गलती हो गई हो, बिल्कुल सही बात है, एक बार देख लेंगे। उसने कहा शंकर 30% और 10% की क्रमिक छूट पर एक घड़ी खरीदता है और उसे 444 की कुल छूट मिलती है, कुल डिस्काउंट मिलता है, तो वह घड़ी को किस मूल्य पर बेचे? ओहो, sorry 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 sorry, हाँ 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 हाँ, ठीक है ठीक है ठीक है बच्चे, इसमें ना हमने अंकित मूल्य निकाल दिया, वो बच्चा ठीक था 1058 वाला, ठीक है ठीक है ठीक है, हमने ना हमने यहां तक सही निकाला था। एक सेकंड, हमें ना उसका कॉस्ट प्राइस निकालना था, हमने उसका अंकित मूल्य पर ही बेच दिया, गलत गलत गलत, सही पकड़े हो बात को। ये 1% का मान आया है इतना, 1% का, 1% का मान 12, तो 37% का तो वो डिस्काउंट ले गया, 37% का तो बच्चे वो डिस्काउंट ले गया था, तो उसने खरीदा कितने में होगा, खरीदा कितने में होगा, ये बात आप फोकस करो, ये सही पकड़ी है बात।
आप लोगों ने गलत करवा दिया, मेरा दो एक बच्चा सही कह रहा था तब से, सर 1058 आएगा, है ना। तो यहां पर अगर 37% का डिस्काउंट है ना, तो उसने हमें तो कॉस्ट प्राइस निकालना है, हमने 100% का मान अंकित मूल्य निकाला, हमने अंकित मूल्य निकाला, तो हमें तो उसका कॉस्ट प्राइस चाहिए। वो 37% 100 में से कर, भैया इतने का तो डिस्काउंट ले गया वो, वो 63% कितना, 63% का मान निकालना है हमको, 12 गुणा 63%, अब आपका कॉस्ट प्राइस आएगा कितना, बारह तिया छत्तीस हासिल का तीन, बारह छिंग बहत्तर और तीन पिछहत्तर, सात सौ छप्पन रुपए में लाया है खरीद कर, ये कॉस्ट प्राइस है उसका। और कह रहा है 40% का लाभ कमाना है तो कितने में बेचेगा, 140% इसका निकालना है आपको, इसका 140% निकालना है भाई। हमने वो जो 1200 निकाला है वो तो अंकित है, अंकित है वो, है ना। चलो जीरो से जीरो खत्म, चौदह छिंग चौरासी हासिल के आठ, चौदह पंजे सत्तर और आठ अठहत्तर, चौदह सत्ते अट्ठानवे, अट्ठानवे और सात कितना होता है 105 और बटे दस कितना आएगा 1058.4। चलो ठीक है, आंसर कितना आएगा ऑप्शन नंबर 2, ये नहीं। चलो नेक्स्ट आ जाओ इस सवाल पे, क्या आंसर होगा इसका। यदि एक डीलर किसी वस्तु के अंकित मूल्य पर 10% की छूट देने के बाद भी 5% का लाभ कमाना चाहे तो क्रय मूल्य को कितना प्रतिशत बढ़ाकर अंकित करना उसे होगा। अब आपको क्या करना है, यहां पर एक कॉन्सेप्ट आपको मैं सिखाऊंगा और फॉर्मूला भी मैं आपको एक लिखवाऊंगा। आपको फॉर्मूले से जाना है आपकी मर्जी, कॉन्सेप्ट से जाना है तो भी आपकी मर्जी। देखिए, एक डीलर किसी वस्तु को अंकित मूल्य के डिस्काउंट 10% की छूट देकर बेचता है, तब भी उसे 5% का लाभ हो जाता है। तो क्रय मूल्य को कितना प्रतिशत बढ़ाकर अंकित करना होगा, एक फॉर्मूला मैं यहां पर लिख देता हूं, फॉर्मूला पहले लिख देता हूं फिर कॉन्सेप्ट, या कॉन्सेप्ट से चलते हैं पहले, मुझे मजा आता है कॉन्सेप्ट से पढ़ने में। उसने कहा अंकित मूल्य पर 10% का डिस्काउंट देकर अगर बेचेगा। बच्चे मुझे एक बात बताओ, अगर उसने अंकित मूल्य पर 10% का डिस्काउंट दिया, अगर उसने अंकित मूल्य पर 10% का डिस्काउंट दिया तो कितने परसेंट में बेचेगा? जल्दी से बताओ। अगर उसने अंकित मूल्य मार्केट प्राइस पर 10% का डिस्काउंट दिया तो वो कितने परसेंट में बेचेगा? आप कहेंगे सर मार्केट प्राइस पर अगर 10% का डिस्काउंट दिया ना तो सर वो 90% में बेचेगा, ये सेलिंग प्राइस है उसका। सेलिंग प्राइस क्या है कि अंकित मूल्य पर अगर वो 10% का डिस्काउंट देता है तो अंकित मूल्य के 90% में बेचेगा। ओके, और उसे तब भी 5% का लाभ हो गया।
लाभ किस पर होता है? कॉस्ट प्राइस पर। बच्चे अगर कॉस्ट प्राइस पर पांच परसेंट का लाभ कमाना है तो कितने परसेंट में बेचना होगा? कॉस्ट प्राइस पर, क्रय मूल्य पर अगर पांच परसेंट का प्रॉफिट कमाना है तो कितने परसेंट में उसे बेचना होगा? सर हमें कॉस्ट प्राइस के एक सौ पांच परसेंट में बेचना होगा, एक सौ पांच परसेंट में, कॉस्ट प्राइस के एक सौ पांच परसेंट में बेचना होगा। ये भी सेलिंग प्राइस, ये भी सेलिंग प्राइस, क्या ये दोनों बराबर हो जाएंगे? क्या ये दोनों बराबर हो जाएंगे? मैं, मैं रिपीट करता हूं, उसने कहा अंकित मूल्य के दस परसेंट डिस्काउंट पे बेचा तो अंकित मूल्य के नब्बे परसेंट में बेचेगा, और पांच परसेंट का लाभ कमाना है तो क्या क्रय मूल्य के एक सौ पांच परसेंट में बेचेगा कि नहीं? बिल्कुल बेचेगा सर। यहां से सीपीएमपी का रेशियो बता दो, परसेंट से परसेंट खत्म, पंद्रह छिक्के नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच। तो सीपी और एमपी का रेशियो कितना होगा भाई? सीपी और एमपी का रेशियो, सीपी के सामने छह और एमपी के सामने सात, है ना। तो यानी कि कोई वस्तु छह में अगर खरीदी गई है तो भाई मेरे वो सात उसका अंकित मूल्य है, उसका मार्केट प्राइस कितना है? सात। सवाल कह रहा है कि कितना प्रतिशत बढ़ाकर अंकित करे, तो एक यूनिट ज्यादा और कितने पर? छह पर, और गुणा सौ। तो आप कहेंगे सर सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। आपका आंसर कितना होगा? ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही जवाब है। सोलह सही दो बटे तीन परसेंट ज्यादा उसको अंकित करना होगा। ठीक है, तो यह सवाल एक फॉर्मूले से भी होता है बच्चे। फॉर्मूले की कंडीशन होती है। फॉर्मूले की कंडीशन क्या है? फॉर्मूले की कंडीशन है कि सवाल में केवल अंकित मूल्य और क्रय मूल्य की ही बात कर रहा होगा। किसकी? क्रय मूल्य की और अंकित मूल्य की, विक्रय मूल्य की कोई बात नहीं होगी, कोई बात नहीं होगी विक्रय मूल्य की। दूसरी बात, डिस्काउंट परसेंट दिया होगा और प्रॉफिट परसेंट दिया होगा, ये दोनों दिए होंगे, प्रॉफिट परसेंट और डिस्काउंट परसेंट दोनों दिए होंगे, अंकित मूल्य और क्रय मूल्य की बात करेगा। ठीक है, तो आपको डायरेक्ट एक रेशियो बनता है सीपी और एमपी का। क्या रेशियो बनता है? सीपी के नीचे सौ परसेंट माइनस डी परसेंट और अंकित के नीचे सौ परसेंट प्लस पी परसेंट। जहां पर डी क्या है? जहां पर डी है आपका डिस्काउंट और पी क्या है? पी है प्रॉफिट, पी है प्रॉफिट। ठीक है, तो डिस्काउंट कितना है? दस परसेंट का, तो सौ माइनस दस नब्बे परसेंट। प्रॉफिट कितना है? पांच परसेंट का, तो एक सौ पांच। तो रेशियो आ जाएगा कितना? पंद्रह छिक्के नब्बे और पंद्रह सत्ते एक सौ पांच, छह सात का रेशियो आ गया। कितना ज्यादा अंकित किया? एक, और किस पर? छह पर, और गुणा सौ। आंसर आ जाएगा सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। तो ऐसे भी आप अपना आंसर बता सकते हो। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं।
जल्दी से ये सवाल बता दो क्या होगा भाई, क्या आपका आंसर होगा इस सवाल में? उसने कहा एक व्यापारी अपने माल को अंकित मूल्य के 10% बट्टे पर बेचता है और 10% का लाभ कमाने के लिए वस्तु का क्या मूल्य अंकित करे जो उसे 900 रुपए में मिली हो, यानी कि 900 रुपए उसका क्रय मूल्य दे दिया इस बार। अब उसने दो चीज की ही बात करी है, कॉस्ट प्राइस की और अंकित मूल्य की, और उसने डिस्काउंट परसेंट दिया है और प्रॉफिट परसेंट दिया है। तो आप रेशियो से भी कर लो, फॉर्मूले से भी कर लो और इक्वल करके उससे भी कर लो। तो यहां से सीपी और एमपी का डायरेक्ट रेशियो क्या हो जाएगा भाई, 100% माइनस डी परसेंट और 100% प्लस का पी परसेंट। तो सवाल कहता है डिस्काउंट कितना है 10, तो 90%, प्रॉफिट कितना है 10, तो 110%। अनुपात कितना आ गया, अनुपात आ गया 9:11 का, यानी कि उस वस्तु का क्रय मूल्य अगर 9 है तो उसका अंकित मूल्य कितना होगा, उसका अंकित मूल्य हो जाएगा 11। सवाल ने कहा उसे 900 रुपए में खरीदा गया तो 9 यूनिट का मान 900, एक यूनिट का मान 100। सवाल ने कहा अंकित मूल्य ज्ञात करो, तो 11 यूनिट का मान क्या होगा, 11 गुणा 100, यानी कि 1100 आपका बिल्कुल सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर 4। ओके, चलो एक और सवाल बताओ। एक दुकानदार ने 5% का डिस्काउंट देकर वस्तु को बेचा और 23.5% का लाभ कमाया। यदि कोई डिस्काउंट ना दिया हो तो प्रतिशत लाभ बताओ क्या होगा, तो परसेंट प्रॉफिट बताओ क्या होगा। यहां पर पॉइंट वाली चीज बन गई। अब देखो, अगर किसी वस्तु पर कोई डिस्काउंट ना दिया जाए तो वो किस पर बेची जाती है? भाई आप मेडिकल स्टोर जाते हो, दवाइयां खरीदते हो, तो दवाइयों पे तो कोई डिस्काउंट नहीं होता, 0.5 तक रुपए ले लेते हैं वो। तो वो जब डिस्काउंट ना मिले तो वस्तु एमआरपी पर, अंकित मूल्य पर ही बेची जाती है, है ना। लॉस हो, अच्छा एक बच्चा कह रहा है सर अगर लॉस हो, हाँ उसका भी मैं अभी बता देता हूं आपको, मैं अभी बताऊंगा, पहले इसको करो। 5% के डिस्काउंट पर अगर बेची गई तो सीपी और एमपी का रेशियो क्या होगा भाई, 100% माइनस डी परसेंट और 100% प्लस का पी परसेंट। एक बच्चा कह रहा है सर अगर लॉस हो, लाभ की जगह हानि हो, तो बच्चे यहां माइनस एल परसेंट कर देना, बस माइनस 100 से घटा देना, एमपी के नीचे अगर उसको 100% प्लस पी परसेंट है ना, प्रॉफिट है, लॉस है तो माइनस एल कर देना बस, अगर लॉस हो तो माइनस एल परसेंट, ठीक है। तो यहां पर करेंगे सवाल को, तो उसने कहा दुकानदार ने 5% का डिस्काउंट दिया तो ये 95% आ गया, साढ़े सॉरी तेईस, साढ़े तेईस परसेंट का प्रॉफिट, तो एक सौ तेईस पॉइंट पांच परसेंट। तो भाई इनका अनुपात ले लो आप, या अगर जरूरत भी नहीं है। आप मुझे एक बात बताओ, परसेंट से परसेंट ही हटा दो, आप ऐसे ही रहने दो कि पिचानवे से एक सौ तेईस पॉइंट पांच। सवाल करा अगर कोई डिस्काउंट ना दे, कोई भी छूट ना दे तो प्रॉफिट कितना होगा? यानी कि आप कहेंगे पिचानवे में खरीदी और डायरेक्ट अंकित मूल्य पर ही बेच दी, तो कितने का फायदा हो गया? तेईस और पांच, अट्ठाईस पॉइंट पांच का। कितना हो गया? अट्ठाईस पॉइंट पांच का। और किस पर? पिचानवे पर, और गुणा सौ, पॉइंट हटेगा बटे जीरो। भाई कितना जाएगा? नौ तिया सत्ताईस, दो सौ सत्तर, पांच तिया पंद्रह, दो सौ पिचासी, पूरा तीन बार कट गया, यानी कि आपका तीस परसेंट का प्रॉफिट हो गया। कितना? तीस परसेंट का लाभ होगा जब उस पर कोई भी डिस्काउंट नहीं दिया जाएगा। चलो ये सवाल अब मैंने आपको दिया कमेंट बॉक्स के लिए, यानी कि होमवर्क आपको करना है इस सवाल को, कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। कल की क्लास हम यहीं से शुरुआत करेंगे, तो एक बार क्लास को लाइक करके जाएंगे अगर अच्छी लगी हो तो। बाकी मिलते हैं कल डिस्काउंट के एक और जबरदस्त सेशन के साथ। थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।